हेलो गाइस, मैं हूं सूरज कुमार पांडे, आपको नमस्कार। तो गाइस जैसा कि आज हमारे कुत्ते का बहुत बुरी हालत है और गाइस मैं उसको आपको दिखाना चाहता हूं, वो भी फर्श पे सोया हुआ है। गाइस यहाँ पे गुंडा है, अभी हम बाग में हैं। गाइस चलिए चलते हैं, उसके पास चलते हैं। गुंडा की भी तबीयत थोड़ी ख़राब थी लेकिन अभी थोड़ा सही है, क्योंकि गाइस गर्मी में सभी कुत्ते डिस्टर्ब हो जा रहे हैं। तो गाइस चलिए उसके पास चलते हैं। गाइस क्या है कि उसका जो पैर का ऊपर का भाग जांघ वाला होता है गाइस, वो पूरा पक चुका है और गाइस बहुत ज़्यादा सूज गया है, उसमें मोटा सा होल हो गया है। गाइस बहुत बह रहा है और बदबू बहुत ज़्यादा मार रहा है। गाइस कल तक तो सही था। तो गाइस अभी हमारे पास ये शाम को नहीं था, लेकिन अभी शाम शाम को जब हमारा खाना का टाइम हुआ गाइस, इसको देखे हमारे सभी कुत्ते थे, लेकिन छोटा डॉन गाइस उस टाइम पे दिखाई नहीं दिया था। गाइस यहाँ पे आके सो गई है, इसका आप हालत देख रहे हैं गाइस, इसका हालत है पूंछ भरी लाए का छोटा भाई साहब, भाई साहब देख रहे हैं गाइस, सिर्फ पूंछ हिला रही है। और गाइस यहाँ पे भी रोकी है और ये रहा नायडू। गाइस यहाँ है शेरा, गधा, टुंची और ये रही बिटिया। गाइस ये सेम टू सेम छोटा डोन की जैसे है, लेकिन गाइस हमारी छोटा डोन गाइस डिस्टर्ब हो रही है। हम परेशान हो गए हैं गाइस कि इसको हो क्या गया, क्योंकि गाइस अभी तो ये इसको हम दोपहर में खाना दिए थे, एक नंबर थी गाइस, लेकिन ये गई और वहाँ से अभी आई है। तो गाइस ये देख रहे हैं कि डिस्टर्ब हो गई है। इसका क्या है कि गाइस कि ये उल्टी पलटी नहीं मार रही है। इसका ये आप जो पैर देख रहे हैं गाइस, यहाँ पे देख रहे हैं पूरा पक चुका है। गाइस यहाँ से भी होल होने वाला है, जहाँ से आपको पका हुआ दिखाई दे रहा है गाइस, यहाँ से होल होने वाला है। इस पैर में आप देख सकते हैं थोड़ा गाइस इसको हम थोड़ा पलटी मार रहे हैं, आप थोड़ा ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि गाइस थोड़ा तो हाँ बस थोड़ा थोड़ा छोड़ भाई साहब, भाई साहब दर्द हो रहा है का हो? नहीं नहीं रुक जाओ भाई साहब, इलाज कर रहे हैं, दवा कर रहे हैं, दवा कर रहे हैं। तो गाइस अभी आप इसका देखिए पैर, हाँ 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 रुक जाओ, रुक जाओ। गाइस अभी आप देख रहे हो वो नीचे वाला पैर, तो गाइस इस प्रकार से होल हो गया है और इसमें पूरा इसके जांघ, इसका जो ऊपर वाला भाग है गाइस ये देख रहे हैं वहाँ पे चाट रही है। गाइस क्या है कि जहाँ पे कुत्ते अपने जीभ से चाट देते हैं वहाँ का घाव सही हो जाता है, लेकिन गाइस इसका जो घाव है बहुत गहरा हमें दिख रहा है। ये गाइस खड़ी नहीं हो पा रही है, ये गिर जाती है। इसका जो पैर है गाइस पूरा मुड़ जाता है, सीधा होता ही नहीं है। गाइस वहाँ पे पेड़ के पास आई थी, गिर गई। इसके बाद गाइस हम जाके वहाँ पे देखे तो सोचे कि ये तो छोटा डोन है। गाइस वहाँ से उठा के इसको यहाँ पे लाए और गाइस डॉक्टर से बात किए हैं, वो बोला है कि अभी हम आ रहे हैं, देख ले रहे हैं। तो गाइस इसका इलाज हम करवाएंगे, क्योंकि गाइस हमारे पास जितने puppy रहते हैं सबका इलाज करवाते हैं। गाइस देख रहे हैं किस प्रकार से होल है।
गाइस ऐसा तो अभी जख्म मेरे किसी कुत्तों को नहीं हुआ था, क्योंकि गाइस हमारे पास तमाम कुत्ते हैं, लेकिन ऐसा जख्म अभी किसी कुत्ते को नहीं हुआ था। गाइस ये अभी तक तो सही थी, लेकिन 12 घंटे के अंदर में ऐसा जख्म हो जाना, हम हम तो गाइस डिस्टर्ब हो गए हैं, क्योंकि ऐसा तो अभी हमारे सभी कुत्ते मानते हैं कि गर्मी में थोड़ा डिस्टर्ब चलते हैं गाइस, क्योंकि कुत्तों को बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। लेकिन गाइस ऐसा जख्म कैसे हो सकता है? गाइस ऐसा जख्म तो अभी हम पहली बार देख रहे हैं, क्योंकि हमारे पास तो बहुत सारे कुत्ते रहते हैं, हमेशा हम कुत्तों का देखभाल करते हैं, लेकिन गाइस ऐसा जख्म अभी हम पहली बार देख रहे हैं। गाइस अगर ऐसे जख्म के बारे में अगर आपको थोड़ा भी नॉलेज है, इसके बारे में कुछ भी इलाज आपको जानकारी है, तो गाइस हमें कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं, शायद वो इलाज हम कर दें तो हमारी छोटा डॉन अच्छा हो जाए। तो गाइस आज का वीडियो यही था, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।